आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ जी, मैं आपके लिए खुशखबरी लाया हूँ, ठीक है ना। ये केरला हाई कोर्ट की जजमेंट है, केरला हाई कोर्ट की जजमेंट है, बहुत अच्छी जजमेंट है। क्या जजमेंट है जरा इस चीज़ को समझना, असेसी के फेवर में। आप लोग देख रहे होंगे आजकल जो हमारे को नोटिस आ रहे हैं, चाहे सत्रह अट्ठारह के हैं चाहे अट्ठारह उन्नीस के हैं, उसमें एक डिफरेंस निकाल रहे हैं ये लोग। ये जो डिफरेंस निकाल रहे हैं ये two A versus three B का डिफरेंस निकाल रहे हैं। Two A versus three B का डिफरेंस निकाल के डिमांड निकाल दी, उस पर इंटरेस्ट और पेनल्टी लगाकर ऑर्डर भी कर दिया, साथ में रिकवरी नोटिस भी भेज दिया। लेकिन जब असेसी यहाँ से परेशान होकर रिट पिटीशन फाइल करी, उसके बाद बोला कि भाई साहब कर क्या रहे हो, ठीक है ना, कर क्या रहे हो, three B versus two A के बेसिस पर आप डिमांड कैसे ले सकते हो, आप सर्कुलर 183 को क्यों नहीं देख रहे, आप सर्कुलर 193 को क्यों नहीं देख रहे। तो भाई कोर्ट ने असेसी का फेवर लिया। इन्होंने कहा कि भाई चाहे तुम इकोम गिल वाली जजमेंट की बात करो, ठीक है ना, चाहे सनक्राफ्ट की बात करो, जो मर्जी की बात कर लो, ठीक है ना, लेकिन GST रिजीम के अंदर अगर आपका डिफरेंस जो है टू ए और थ्री बी के अंदर आ रहा है, इस बेसिस पर आप आईटीसी को डिनाई नहीं कर सकते, आप आईटीसी को डिनाई नहीं कर सकते, आपको आईटीसी देना पड़ेगा। और इस वाले केस को रिमांड बैक कर दिया है और बोला है कि भाई साहब दोबारा से दोबारा से कि भाई असेसिंग ऑफिसर हमारे पिटिशनर को, क्लाइंट को आप मौका दो, ठीक है, उसके एग्जामिनेशन करो, एविडेंस देखो, सारी चीज़ों को देखो, और अगर उसका सारा आईटीसी बोनाफाइड एंड जेन्युइन है तो उसे इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ टू ए के बेसिस पर कि टू ए में आईटीसी नहीं रिफ्लेक्ट हो रहा, उसके क्रेडिट को डिनाई नहीं करना चाहिए। तो ये वाली एक अच्छी जजमेंट है। तो अगर आपके पास two A versus three B का नोटिस आ रहा है तो आप ये वाली जजमेंट भी पेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये वाली जजमेंट इसी साल की जजमेंट है, ठीक है। तो ये फेवर में असेसी के आई है। कैसी लगी है जजमेंट? अगर इस जजमेंट की कॉपी चाहिए तो आप हमारी टीम को हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज डाल सकते हैं, या आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप लेकर ये वाली जजमेंट ले सकते हैं। और अगर इस सारी जजमेंट को सीखना है, फुल कोर्स को एंजॉय करना है, तो आप भी हमारा ऐप डाउनलोड करो, KJ CLASSES का ऐप है, प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड करो और वहाँ पर हमारा Free Course एंजॉय करो। Free Course अच्छा लगता है तो पेड कोर्स में जाओ। और हर हफ्ते हमारे यहाँ पर वेबिनार होता रहता है, तो अगर आपको नेक्स्ट वीक का वेबिनार चाहिए नोटिस रिप्लाई के ऊपर, तो आप फटाफट से इस वेबिनार में एनरोल अपने आप को करा लो, क्योंकि सीट बहुत ही लिमिटेड है, ठीक है ना, सीट भर जाएंगी। और अगर पूरे साल की एनुअल मेंबरशिप लेना चाहते हो तो पूरे साल की एनुअल मेंबरशिप भी ले सकते हो। चलिए इस वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। Thank you for watching.